Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जून 2022 टर्म एंड एग्जाम के बारे में। जून 2022 टर्म एंड एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जा सकता है, जून में कंडक्ट करवाया जाएगा या नहीं, IGNOU के ऑफिशियल की तरफ से इसको लेकर क्या रिस्पांस आ रहा है और अभी जो Situation है, जो Circumstances है, उसके बिना पे जून का Exam कब तक होने का ज़्यादा चांसेस है, इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन आप लोग के पास टाइम टू टाइम पहुंच पाए। और IGNOU के रिलेटेड किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कैसे कॉल करना है ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उसे आपको समझ में आ जाएगा। ना देखो, अभी के टाइम पे IGNOU के जितने भी स्टूडेंट हैं सब इसी बात को लेकर कंसर्न है कि जून का Exam कब कंडक्ट करवाया जाएगा, जून में कंडक्ट करवाया जाएगा या नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा। और इसको लेकर मैंने बहुत सारे ऑफिशियल से पता करने का कोशिश किया, लेकिन किसी के पास इसका सही जवाब नहीं है। हर पछता कि मैंने RTI फाइल किया और इसको लेकर मैंने ऑलरेडी आप लोग को कम्युनिटी टैब में भी बताया था कि मैंने Exam के डेट को लेकर RTI फाइल किया है। नाउ IGNOU की तरफ से RTI का ऑफिशियल रिस्पॉन्स आया है। पहले हम लोग देख लेते हैं कि IGNOU की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया है, उसके बाद से मैं आगे की फर्दर बात बताता हूँ। देखो, IGNOU की तरफ से जो RTI का जवाब आया है उसमें क्लियर कट तो नहीं बताया गया है कि जून 2022 टर्म एंड एग्जाम कब से कंडक्ट करवाया जाएगा और एग्जाम फॉर्म फिलअप कब से स्टार्ट होगा, लेकिन उस रिस्पॉन्स से इतना क्लियर हो गया है कि जून 2022 का Exam जून में तो नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा, जून 2022 के Exam को भी पोस्टपोन किया जा रहा है। कैसे, मैं आप लोग को लॉजिकली बताना चाहूंगा। देखो, RTI जो मैंने फाइल किया है उसमें सिंपल सा मैंने दो ही चीज पूछा था कि जून 2022 एग्जाम फॉर्म फिलअप कब स्टार्ट किया जाएगा और जून 2022 का Exam कब कंडक्ट करवाया जाएगा। तो उसको लेकर जवाब यही आया है, the date of June 2022 term exam is not decided yet by IGNOU authority. और एग्जाम फॉर्म के लिए बोला गया कि टाइम टू टाइम IGNOU का वेबसाइट ओपन करने के लिए। हालांकि एग्जाम फॉर्म के बारे में इंटरनली, अ, कुछ ऑफिशियल बता रहे थे कि लास्ट वीक ऑफ, अ, मई में स्टार्ट किया जा सकता है, ठीक है। हालांकि मैंने भी पहले भी आप लोग को यही बताया था कि लास्ट वीक ऑफ मई में किया जा सकता है, अभी देखते हैं। लेकिन ये जो बात बोला गया कि जून 2022 टर्म एग्जाम का डेट अभी तक डिसाइड नहीं किया गया है, ये बहुत सारा चीज आप लोग को बताता है। इसको ध्यान से समझो। जो तो, जो भी न्यू स्टूडेंट है उनको मैं और, अ, थोड़ा सा क्लियर कर देना चाहूंगा, थोड़ा सा पास्ट के बारे में सिनेरियो बता के। देखो, नॉर्मली होता यह है कि IGNOU में जो Exam होते हैं दो सेशन में कंडक्ट करवाए जाते हैं, एक जून में और एक दिसंबर में। बरसों से जब से IGNOU बना हुआ है तब से यही शेड्यूल चलते आ रहा है, जून और दिसंबर। जून का Exam 1 जून से स्टार्ट हो जाता है और दिसंबर का Exam 1 दिसंबर से स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब से कोविड आया है तब से ही ये सारा तिगरम स्टार्ट हुआ है। कैसे? जून 2020 का जो Exam होने वाला था उस वक्त पहली बार IGNOU के इतिहास में Exam को पोस्टपोन किया गया, पहली बार जब फर्स्ट वेव आया था कोविड का, ठीक है। और जून का Exam, जून 2020 का Exam सितंबर से कंडक्ट करवाया गया। फिर सितंबर से क्योंकि Exam कंडक्ट करवाया गया और उसका रिजल्ट डिक्लेयर होते होते काफी टाइम लग गया, ठीक है। अब सितंबर में Exam ही कंडक्ट करवाया जाएगा तो जाहिर सी बात है उसका रिजल्ट डिक्लेयर होते होते अक्टूबर नवंबर तक चला जाएगा और फिर एक महीना बाद Exam कैसे कंडक्ट करवाएंगे। इसलिए फिर दिसंबर 2020 का जो एग्जाम है उसको भी पोस्टपोन कर दिया गया और फिर 8 फरवरी से कंडक्ट करवाया गया। फिर 8 फरवरी से जब एग्जाम कंडक्ट करवाया गया तो वो भी एग्जाम फरवरी से मार्च तक चला था, ठीक है। अब मार्च के बाद अप्रैल में और फिर जून में एग्जाम होने वाला है, आई मीन होने वाला था, ठीक है। तो उस वक्त भी पता चला कि उस वक्त फिर से सेकेंड वेव आ गया, ठीक है। अप्रैल के टाइम पे आया था सेकेंड वेव। उस वक्त IGNOU ने सोचा था कि 15 जून से एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे, लेकिन फिर से सेकेंड वेव आ गया, फिर से एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया और वो एग्जाम कंडक्ट करवाया गया अगस्त महीना में, ठीक है। फिर अगस्त के बाद फिर जून दो हज़ार, सॉरी, दिसंबर 2021 का एग्जाम भी उसी टाइम पे कंडक्ट करवाया जाने वाला था, फिर उसको पोस्टपोन किया गया जनवरी में, फिर कोविड आ गया, फिर उसको, अ, कंडक्ट करवाया गया 4 मार्च से। तो आप देख रहे हो कि जब से कोविड आया कि एग्जाम को पोस्टपोन करना पड़ा है, उसका वजह यही है कि क्योंकि एग्जाम पोस्टपोन हो रहा है और IGNOU का जो एग्जाम का डेट होता है हर 6 मंथ बाद होता है। अब ये एक एग्जाम पोस्टपोन होगा, 2 महीना बाद 3 महीना बाद कंडक्ट करवाया जाएगा, तो एग्जाम सिर्फ कंडक्ट ही तो नहीं करवाया जाएगा ना, जो एग्जाम हुआ उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा और भी बहुत सारी चीजें होती है, फिर एग्जाम फॉर्म फिलअप होगा। तो क्योंकि दिसंबर का एग्जाम ही 4 मार्च से कंडक्ट करवाया गया, अभी सिर्फ 9 अपडेट ही आए हैं, रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुए हैं, इसीलिए जून के एग्जाम को भी अभी तक डिसाइड नहीं किया गया और इसको भी पोस्टपोन किया जाएगा। अब जून का एग्जाम जून में नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा, ये क्लियर हो गया है कि 30 जून तक तो नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा। अब आइदर जुलाई में और अगस्त में कंडक्ट करवाया जाएगा, इसको लेकर क्लियरिटी नहीं है। अब जून का एग्जाम जून में क्यों नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा, एक और वजह यह भी है कि जो एग्जाम फॉर्म फिलअप है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। इंटरनल सोर्स के हिसाब से जाने तो लास्ट वीक ऑफ, अ, मई से स्टार्ट किया जा सकता है। अब लास्ट वीक ऑफ मई से अगर स्टार्ट भी होगा तो हर सेशन में जो एग्जाम फॉर्म फिलअप होता है कम से कम 45 डेज तो चलता ही है। मैंने बहुत सालों से, मतलब जो भी जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ या जब से मैं IGNOU से कनेक्टेड हूँ तब से मैं देखते आ रहा हूँ कि कम से कम 45 डेज तो एग्जाम फॉर्म फिलअप चलता ही है। बहुत बार डेढ़ डेढ़ महीना दो दो महीना तक भी चला है, लेकिन 45 डेज मिनिमम चलता ही है। पिछले सेशन में भी 17 नवंबर से स्टार्ट किया गया था तो 23 दिसंबर तक चला था, फिर उसको और एक्सटेंड करके 31 दिसंबर तक किया गया था। तो अगर लास्ट वीक ऑफ मे से एग्जाम फॉर्म फिलअप ही स्टार्ट होगा तो एग्जाम फॉर्म फिलअप होते होते ही तो 30 जून चला जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद से फिर, अ, जब एग्जाम फॉर्म फिलअप खत्म होता है उसके एक हफ्ता के बाद एग्जाम स्टार्ट होता है। तो अभी एग्जाम फॉर्म फिलअप स्टार्ट ही नहीं हुआ है तो जून में एग्जाम होगा नहीं, ठीक है। ये अब जुलाई तक जाएगा, क्योंकि जून तक अगर एग्जाम फॉर्म फिलअप होंगे तो आइदर जुलाई के सेकेंड वीक और थर्ड वीक से स्टार्ट हो सकते हैं। और अगर, अ, मई मंथ में भी एग्जाम फॉर्म फिलअप स्टार्ट नहीं हुए, जून में एग्जाम फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुए तो फिर और जुलाई के एंड तक या अगस्त के फर्स्ट वीक तक जा सकते हैं। तो अभी जो Situation है उस हिसाब से यही है कि जून का एग्जाम जो 1 जून से 30 जून के बीच में नॉर्मली कंडक्ट करवाया जाता है वो जून में नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा, वो पोस्टपोन किया जाएगा। पोस्टपोन आइदर जुलाई में हो सकता है या अगस्त में हो सकता है, वो डिपेंड करेगा एग्जाम फॉर्म फिलअप के ऊपर कि कब से स्टार्ट किया जा रहा है और बहुत सारे फैक्टर के ऊपर कि टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट, अ, कितना जल्दी डिक्लेयर हो पा रहा है। और अभी ये भी देख लो कि रिजल्ट भी बहुत लेट लेट से डिक्लेयर हो रहा है, अभी बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है, अभी उनका एक रिजल्ट क्लियर होगा तभी तो उनको पता चलेगा ना कि नेक्स्ट सेशन में हमें एग्जाम किसका किसका देना है, क्योंकि जुलाई 2019 बैच के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका सेकंड ईयर का एग्जाम का रिजल्ट अभी डिक्लेयर ही हो रहा है और फिर थर्ड ईयर का एग्जाम आ जाएगा। बात समझ में आ रहा है आप लोगों को?
तो ये सभी रीजन है जिसके वजह से अभी एग्जाम का डेट और फर्दर पोस्टपोन होने के चांसेस है। जून का Exam June में तो नहीं होगा, यानी कि जून का Exam पोस्टपोन हो रहा है और वो आइदर जुलाई और अगस्त में कंडक्ट करवाया जाएगा और वो सभी कुछ डिपेंड करेगा कि कितना जल्दी रिजल्ट डिक्लेयर हो रहा है, क्योंकि उसी के ऊपर डिपेंड है। अगर ये रिजल्ट लेट से डिक्लेयर होगा तो फिर एग्जाम फॉर्म फिलअप भी लेट से स्टार्ट होगा और फिर Exam भी लेट से होगा, ठीक है। तो ये IGNOU की तरफ से ऑफिशियल रिस्पॉन्स आया है आरटीआई का कि अभी जून का Exam डिसाइड ही नहीं किया गया। अब अभी तक डिसाइड नहीं किया गया तो जाहिर सी बात है अभी उसमें और टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो ये क्लैरिटी देना आप लोग को जरूरी था कि जून का Exam June में नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा, ताकि आप लोग को इतना कम से कम पता चले कि चलो ठीक है जुलाई में कंडक्ट करवाया जा सकता है या अगस्त में, और उस बीच में जो भी इंटरनल इंफॉर्मेशन आएगा तो मैं आप लोग को टाइम पे बताऊंगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही जान लो कि जून का Exam June में यानी कि 1 जून से 30 जून के बीच में जो नॉर्मली होता है उस टाइम पे नहीं कंडक्ट करवाया जाएगा। आइदर जुलाई के एंड तक कंडक्ट करवाया जा सकता है जिस तरीके से मैं सर्कमस्टांसेस देख रहा हूं, या फिर अगस्त से स्टार्ट किया जा सकता है, और वो जैसे ही इंफॉर्मेशन आएगा मैं आप लोग को बताऊंगा। तो यही सब था इस वीडियो में जून 2022 टर्म एंड Exam को लेकर। मैं आप लोग को क्लैरिटी दे रहा था कि जून 2022 का Exam कब कंडक्ट करवाया जा सकता है और IGNOU की तरफ से ऑफिशियल रिस्पांस में क्या बोला गया है और उसका क्या मतलब है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सभी इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप AH Helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.